जै मातादी दोस्तों क्यासे हैं आप आप सबका हमारे चैनल पंडित क्यान में स्वागत है होली की रात को करें घर में ये छोटा सा काम पूरे साल भेर सारा धन रहेगा आपके घर में आईए जान लेते हैं इसके बारे में अगर आप पैसे की तंगी से परेशान हैं तो आज मैं आपको एक ऐसा उपाई बताऊंगी जो आपको होली के दिन करना है इस उपाई को आजमा कर धन से चुड़ी हुई सभी समस्यां दूर हो सकती हैं आप सब जानते हैं इंदो धर्म में होली और दिवाली तो ऐसे बड़े तिवहर माने जाते हैं जिन में कुछ विशेश पूजा करके हम अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं तो आज मैं आपको जो उपाई बताने चा रही हूँ वो भगवान गणेश जी से संबंदित है तो ये जान लेते हैं इस उपाई को करने के लिए ग्यारा कौडियां और एक छोटे से शंक का इंतजाम कर लें हुलिक की रात जिस दिन पूजा करनी है उस दिन भगवान गणेश जी की मुर्ती के सामने एक गेहूं की छोटी सी धेरी लगाए इसके बाद पूर्वदिशा की और मू करें और गेहूं की धेरी पर कौडियां और छोटा सा शंक मालक्ष में के सामने रखते अगर मालक्ष में और गणेश जी की तस्वीर एक साथ है तो ये बहुत ही उप्योगत होगी अन्यता आप अलग-अलग मूर्थियां भी सामने रख सकते हैं और उन दोनों के सामने गेहूं की धेरी पर कौड़ी और छोटा सा शंक रखते इसके बाद ओम गन गन पते नमह इस मंत्र का चाप करें और मालक्ष में को खुश करने के लिए ओम स्री महालक्ष में नमह मंत्र का चाप करें ऐसा करने से आपकी धन से जोड़ी हर परकार की समस्या का हल हो जाएगा तो दोस्तो ये थी हमारे आज की वीडियो उमीद करती हूँ दोस्तो कि आपको हमारे ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कामेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूशना चाते हैं या फिर आप किसी समस्या का समधान चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारी चैनल पंडित क्यान को सब्सक्राइब करना ना भूलें जय मात आदि